हेलो फ्रेंड्स अगर हापने हमारा चनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड बटन को क्लिक करके आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसके पाज़ों में जो बैल आइकोन है इसे क्लिक करके आप इसकी नोटिफिकेशन आउन कर सकते हैं ताकि मैं जब भी वीडियो अप्लोड करों तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं चैनल मेरा नाम है रहबर खान और मैं आज आप लोगों को इंस्टाग्राम की एक ट्रिक बताने वाला हूं जो आप लोगों ने देखी लिए होंगे मेरे बैनर में और मे क्या बताने वाला हूं तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स ये दो ट्रिक हैं दो तरीके से आप इससे कर सकते हैं तो वही मैं दो तरीके आपको बताने वाला हूं तो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है अगर आपको दोनों तरीके देखना है तो आप बिल्कुल और यह आपका पर्मनेंट लगा सकते हैं जब TAK आप यूज्स कर रहे हैं इस dude कोई भी किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपका सच में लगा नहीं लगा है आप किसी के भी सामने यूज करके दिखा सकते हैं आप आपका इंस्टाग्राम और ब्लू टिक रहे गई और सेकंड ट्रिक है कि आप आपकी फोटो एडिटिंग स्नैप सीट से ही मैंने किया हूं तो फोट की आपको कया करना होगा आपके फॉय स्टोर में जाना होगा फ्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यह ऐप्लीकेशं डाउनलोड करना हो यह बिल्कुल फ्री है 4.2 की लेटिंग है तो इसे ौलोड कर लीजिये पहले इंस्पेक्ट एंड एडिट एस्टी एम लाइव तो आप यहां सिंपली जाएए इंस्टाग्राम सर्च कीजिए गूगल में यहां से इंस्टाग्राम वेब साइ्ट को लीजिए Instagram.com और यहां लॉग इन हो जाएए अगर आप फेसबुक से लॉग इन होना चाहते हैं तो फेसबुक से तो सबसे पहले आप देखिए आपने प्रोफायल अकांट में जाए यह तो यहां कोई ब्लूट साइन नहीं है तो यहां ब्लू साइन लाने के लिए सबसे पहले आप देखिए यह step अच्छे से follow कीजिए आप इससे कुछ भी edit कर सकते हैं अपने पेंज में तो देखिया simply search में जाएए यहां कोई celebrity का नाम search कर लीजिए जैसे मैं search कर लेता हूं कोई भी लियो मैसी कोई सर्च कर लेते हैं क्योंकि नाम बहुत चोटा सा है तो देखिये जैसे ही आपने search करें इनका यहां blue sign दिख रहा है आपको ब्लू टेक्ट तो आपको करना क्या है simply आपको करना यह है कि आपको यह जो sign दिख रहा है एक icon finger का तो इसे simply tap करना है उपर और tap करने के बाद आपको क्या करना है कि यह blue sign में simply अगर आप यह yellow कर देंगे इसे तो आप editing mode में चले जाएंगे पूरे page का आप कुछ भी edit कर सकते हैं पूरे page में तो friends यहाँ tap करने के बाद simply blue sign में tap कीजिए तो यह code आएगा तो code को आप पूरा select all करके इसे copy कर लीजिए तो यह copy हो गया है select all करके हमने इसे copy कर ली है अब simply back जाएंगे हम अपनी यहाँ देखिए यह profile जहाँ पना इसके बाद हम जाएंगे इसे बंद कर देंगे yellow sign को और यहां से simply हम अपने account में फिर से जाएंगे profile में और यहां जाने के बाद यहां जो blank space देख रहा है आपको यहां आपको tap करना है है यहां editing mode चालू करके तो यह से simply yellow कर देंगे फिर से फिर blank में हम tap करेंगे और देखिए आपको वो जो हमने copy किये थे code उसे paste कहां करना है देखिए यहां देख रहा है यह दो symbol देख रहा है इसके center में आपको वो paste जो है आपको करना है तो इसे simply हम इसे select करके यहां तक ला लेते हैं cursor को sorry यह थोड़ा सा छोटा सा इसलिए यहां से select नहीं हो रहा है तो हम simply इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं तो हमने इसे magnifying कर लिए यहां simply हम इसे paste कर देंगे तो यहां यह paste हो गया है लेकिन यहां से एक देखी symbol चले गया है तो यह symbol हम फिर से ला देते हैं यह कहां से आएगा simply यह वाला था हैं तो यहां से आप स्क्रिंशॉट लेकर किसी के साथ प्रैंक भी कर सकते हैं कि आप के इतने हो गए हैं और दूसरी चीज मैं आपको और बताने वाला हूं कि आप इससे follower post following सब आप edit कर सकते हैं तो मैं करके देखा देता हूं यहां से फिर से 1.4m मिलियन कर देते हैं simply हम चले जाएंगे तो देखिए 1.4m यहां जो है हो गया है तो यह इस टाइप की आप ट्रिक है से यूज कर सकते हैं अगर आपको यह ट्रिक पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कीजिए अभी इस वीडियो को अब मैं second trick बताने वाला हूं जो है आप इसका एक screenshot ले लीजिए जो कि मेरे पास पहले से है तो मैं नहीं लूँगा आप simply जाएए second trick के लिए एक screenshot ले लीजिए अपनी जो आपने blue sign लगाया उसका और simply आप Instagram में जाएए और अपना एक profile का screenshot यहां से भी ले लीजिए तो आपके पास यह दो screenshot हो गया आप simply जाएए अपने snap seed में snap seed में जाने के बाद आप यहां प्लस के sign में क्लिक कीजिए और यहां से एक आप अपना screenshot ले लीजिए मैं screenshot ले लेता हूं एक स्क्रीन शॉट पहले मैंने डिलीट कर दिया है तो मैं इसका एक screenshot पहले ले लेता हूं मैंने यह screenshot ले लिया है अब हम जाते हैं simply snap seed में और यह screenshot अपडेट हो गया बिना sign बिना blue dot का देखिए यहां कोई dot नहीं देख रहा है और ब्लू sign नहीं देख रहा है तो simply हम जाएंगे tool में और यहां जाने के बाद हम इसे edit करना है तो हम जाएंगे simply double exposure में double exposure में जाने के बाद हम plus sign में जाएंगे और यहां हम जो है blue sign वाली जो है एक photo ले ले लेंगे कोई सीवी जैसे मेरे पास यही है blue sign वाली तो मैं इसे देखी यहां ऐसा adjust कीजिए आप की यह बिल्कुल परफेक्ट आ जाए original type तो मैंने यहां परफेक्ट कर लिया अब इसकी opacity यहां से जाएंगे हम और full कर देंगे okay कर देंगे यहां से जाएंगी simply edit में view edits में double exposure को edit करेंगे और यहां आप simply zoom करके यहां blue sign ऐसा ला लीजिए बहुत ही simple है और इसे जहां simply okay करके done कर दीजिए तो इस blue sign आप किसी को भी screenshot देखा सकते हैं अगर यह video आपको पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कीजिए share कीजिए subscribe कीजिए चैनल को और आपको जो भी इस video में link जो application की थी वह description में मिल जाएगी तो friends share कीजिए अपने friends से thanks for watching take care bye bye